चलिए आईए अब हम चलते हैं अमबा जी से बालाराम पैलेस रसौर्ट अगेन यहां का जो रस्ता ता बहुती स्मूध था आप बहुती आराम से इजल्दी पहुँच जाएंगे यहां पर डे विजट के लिए हैं यहां पर डे विजट के लिए हैं कुछ नॉमिनल चार्जेज जिससे पूरा पैलेस हूं सकते हैं और आसपास का जो भी है पैलेस के बाहर का वो भी आप आराम से यूटिलाइस कर सकते हैं बहुत सारी अक्टिविटीज भी करवाते हैं यहा आनिकी सामने से हम लेफ्ट एंट साइट पर जाएंगे तो डिसेप्शन एरिया आएगा चली तो हम डिसेप्शन एरिया पर चलते हैं चेक इन के लिए देखे तो यह है बलाराम पैलेस रिसौर्ट यह आप देख सकते हैं देखे ओपर जो बालकनी दिख रही हैं और जो नीचे भी है सब रूम्स हैं सामने की तरफ भी हो रूम्स हैं सारे के सारे अहाद इसका मेन पार्ट देखे ये देखे माउंटेंस दिख रहे हैं सामने से इतनी जादा ग्रीन रही हम रिजॉट है तो मैं क्या चाहिए में लिए हमें यही चाहिए कि एरिया अच्छा हो हम नेचर के पास रहें और क्या चाहिए हमें हम यहाँ पर क्रिस्मस के टाइम पर गए थे तो आप देख सकते हैं कि क्रिस्मस का डेकोरेशन हो रखा है बहुत ही सुन्दर सजा रखा था सिंपल बद बहुत ही अच्छा यहाँ रिसेप्शन पर भी आपको एक रॉयल जलक देखने को मिलेगी हर चीज में देखिए सामने की तरफ जो ग्रीन कलर के दिख रहे हैं वो टेंट है उसमें भी आप स्टे कर सकते हैं लेकिन हमने रूम में स्टे करना प्रिफर किया था तो आईए चलिए अब हम चलते हैं रूम के अंदर मुझे रूम ना बहुत स्पेशेस होना चाहिए चोडे छोडे रूम में रहने में मजा नहीं आता नहीं तो घर पे ही रह लो एड रूम क्लीन होना चाहिए यह देखिए इसक का सकता है इस लेफ्ट रम से बैठके चाय पी सकते हैं अब देखे यह रूम, रूम आपको देखने में एकडम सिंपल लगेगा, बट बहुत ही एलिगन्ट है, रॉयल्टी तुसमें टपक टपक रही है, यह सामने सोफा ही देखे है, इसकी जो कार्विंग थी, बहुत ही अच्छी थी, पर अभी यह देखे, यह जो लैम्प है, ब काफी ऊच्छा होगा करते थे, तो यह उसी पर बनाये गया है, रियली में बहुत अच्छा है, यह अंदर ड्रेसिंग रूम है, आप यहाँ पर रेडी हो सकते हैं, अपना सामान रख सकते हैं, आए चलिए बातरूम में चलते हैं, यह देखे, यह बातरूम और आए अभी, यह यह बातरूम खतम नहीं हुआ है, बातरूम बड़ा है यहाँ का, बच्चों ने देख लिया आना तो खुश हो जाएंगे, कपा से हैं, रमस्क करने का टाइम, वुट कार्विंग इस पूरे रूम में मुझे बहुत अच्छी लगी, 5 on 5 for the room, अब रूम से बाहर निकल क अब हम देखते हैं, आसपास का गार्डन, गार्डन आप देख सकते हैं, देखें कितना बड़ा गार्डन, oh my god, and छोड़ी-छोड़ी से चीज़े रख हुए थी, वो भी बहुत अच्छी थी, and थोड़ी सा नीचे उतर के हैं, देखिए, यह सीडिया आपको सामने से दिख आपके लिए का इंतिजाम करेंगे, कैमल राइट का जो हमारा सफर था, वो भी बहुत अच्छा था, हम लोग उने बहुत एंजॉय किया उसमें भी, and जो कैमल चलता है, ना देखिए, कैमल चल रहा है, सामने संसेट हो रहा है, हम लोग आराम से बैठे हैं, कैमल कार्ड पे तो बड़ा मज़ा आया, आसपास काफी अच्छा एडिया था, फार्म से आई थिंग किसी के, अब हम जो एंड स्टॉप पॉइंट पे पहुंचे हैं, वो है टेम्पल, टेम्पल अच्छा था, सिंपल सा था, बहुत ही अच्छा था वो भी, चलते चलते उट भाईया बोल से लगा रखी है, बिल्कुल सिंपल, बिल्कुल मिनिमिस्टिक, एंड फूट भी यहां का बहुत ही यमी था, यह सब हमने फर्स दे क्या था, डे टू में हमने कार्डन के और नीचे उतर के आप देखेंगे कि एक तरफ स्विमिंग पूल है, और दूसरी तरफ प्ले इरिय यहां पे इतनी भर-बर के है कि जो नेचर लवज है, उनको तो यहां पे बहुत ही मजा आने वाला है, सैक्लिंग भी कर सकते हैं, आप वहां पे सैक्लिस अविलेबल हैं, तो यह भी कच्छ ऑप्शन है, यहां पे इनका वीकल भी है, जो यह पूरे पैलस का आपको नहीं जा सकते हैं, जिन लोगों ने रूम के बाहर निकल के नहीं देखा कि क्या-क्या है, तो वो इस चीज़ का बिल्कुल आनन्द उठा सकते हैं, और देख सकते हैं कि आसपास क्या-क्या था, देखे इसके रूम्स हैं, अभी हम उपर जाएंगे और टेरिस पर देखें जो टेरिस हैं, इस पर ये छत्रियां बनी हुई है, और यहां से जो व्यू आता है, वो भी बहुत अच्छा है, तो यहां पर आकर टेरिस पर जरूर आईएगा देखें लोगों ने यहां पर सेलिबिटीज कौन-कौन सहत इनका भी लगाया हुआ है, एक और चीज बता दूँ, जो सूर्य वन्शम मूवी है, उसकी शूटिंग भी यहीं तो वी थी, जी हां बिलकुल सही सुना, सूर्य वन्शम मूवी अमिताब बच्चन जी की याद तो होगी न, यह देखें, कितना अच्छा लबना रखा है, जो चेर्स हैं यह भी कितनी अच्छी है, तो आए दिखाती हूँ मैं आपको, यह देखें, आमिताब बच्चन जी का वो सीन, देख लिया, सूर्य वन्शम मूवी की शूटिंग यहीं हुई थी, तो अब तो आन करें मैगजीन पढ़ो, रख दोर आराम से बैठो, तो चलिए यहाँ से अच्छे ची याद लेकि हम निकलते हैं